हे गाइस वेलकम. तो अगर आपको किसी भी स्ट्रिंग को सेंटराइज करना है तो आप यूज करते हैं center method. और आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि हम center method को कैसे यूज करते हैं। तो अगर आपको इस हर्ष को सेंटराइज करना है, मान के चलिए आपको ऐसा कुछ आउटपुट करना है, डबल स्टार, उसके बाद हर्ष लिखा होना चाहिए और उसके बाद फिर से डबल स्टार होना चाहिए। तो अगर आपको ऐसा कुछ करना है तो आप उसे कैसे करेंगे? तो आप उसे center method को यूज करके कर सकते हैं। तो center method को कैसे यूज करते हैं? सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि मेथड और फंक्शन को कैसे यूज करते हैं। फिर मैंने आपको बताया था मेथड को कैसे यूज करते हैं। तो मेथड के लिए सबसे पहले हमें जिस चीज में मेथड को यूज करना है उसका नाम लिखते हैं और उसके बाद डॉट लगा के मेथड का नाम लिखते हैं। तो मुझे center method को यूज करना है तो मैं यहाँ पे सेंटर लिखूंगा और उसके बाद center method में हमें दो चीज बतानी होती है कि हमें इस स्ट्रिंग को कितना सेंटराइज करना है और हमें बतानी पड़ती है कि हमें किस चीज से सेंटर करना है। तो अगर हमें इस हर्ष नाम की स्ट्रिंग को सेंटराइज करनी है तो हमें इस नेम का जो लेंथ होगा उससे ज्यादा कुछ सेंटर करना है। तो मान के चलिए हमें यहाँ पे सेवन का सेंटर करना है और हमें किससे सेंटर करना है, हमें मान के चलिए स्टार से सेंटर करना है। तो हम डबल कोट्स के अंदर स्टार लिखेंगे और यहाँ पे मैं सेवन लिखा हूँ। सेवन का मतलब क्या होगा, सबसे पहले हमारा center method ये हर्ष का काउंट करेगा कि हमारा हर्ष का लेंथ कितना है, तो उसको पता चलेगा कि हर्ष का लेंथ है पांच। और उसके बाद center method देखेगा कि हम यहाँ पे सेवन दिए है, तो यहाँ पे लेफ्ट में एक स्टार लगा देगा और राइट में एक स्टार लगा देगा। ओके, और मैं इसे अगर प्रिंट करवाऊं और मैं रन करूं तो ये देखिए हमारे पास हर्ष आया है, लेकिन हर्ष के लेफ्ट में एक स्टार है और राइट में भी एक स्टार है। पर अगर आप चाहते हैं कि हर्ष के लेफ्ट में दो स्टार हो और राइट में दो स्टार हो तो आप वो ऐसा भी कर सकते हैं। आप यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ पे आप नाइन लिखेंगे तो क्या होगा, हर्ष का सबसे पहले लेंथ देखेगा और लेंथ के बाद जितना भी नंबर बचेगा उसका हमारा center method स्टार लगा देगा। तो सबसे पहले राइट में स्टार लगेगा, ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, फिर सेवन, फिर यहाँ पे आ जाएगा एट, फिर यहाँ आ जाएगा नाइन। और अब मैं सेव करके रन करूँ इसे तो ये देखिए हर्ष के लेफ्ट में दो स्टार है और हर्ष के राइट में दो स्टार है। ओके, पर अगर मैं यहाँ पे नाइन के जगह लिखूं टेन, टेन लिखने से क्या होगा, और मैं सेव करके रन करूं तो ये देखिए राइट में तीन स्टार है और लेफ्ट में सिर्फ दो स्टार है। इससे क्या पता चलता है कि हमारा center method सबसे पहले राइट में स्टार लगाता है और फिर जाके लेफ्ट में स्टार लगाता है। और अगर हमें स्टार के अलावा और कुछ लगाना हो, जैसे मैं यहाँ पे एट द रेट लगाता हूँ, तो अब मैं सेव करके रन करूं, लेफ्ट में तीन एट द रेट आ चुका है और राइट में दो एट द रेट आ चुका है। तो आप center method को यूज करके किसी भी स्ट्रिंग को सेंटराइज कर सकते हैं। ओके, तो अभी तक हमने बात किया है कि हम किसी भी स्ट्रिंग को सेंटराइज कैसे कर सकते हैं। पर अगर आपको इस स्ट्रिंग का लेंथ मालूम ना हो तो भी आपको सेंटर करना हो तो आप उसे कैसे करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग कॉपी करके रखा हूँ, मैं इसे पेस्ट करता हूँ, ओके, और मैं इसे कमेंट आउट करता हूँ और मैं इस स्ट्रिंग को एक वेरिएबल में असाइन कर लेता हूँ, वेर नाम के वेरिएबल में। तो इस वेर नाम के वेरिएबल में सारा कुछ है, ओके। और अगर मैं इस वेरिएबल को प्रिंट करवाऊं और मैं सेव करके रन करूं, हमारा पूरा स्ट्रिंग प्रिंट हो चुका है। पर अगर हमें इस पूरे स्ट्रिंग को सेंटराइज करना है, मान के चलिए लेफ्ट में दो स्टार होने चाहिए और राइट में दो स्टार होने चाहिए, तो अगर हमें ऐसा कुछ काम करना है तो हम इसे कैसे करेंगे? हम इतने बड़े स्ट्रिंग का लेंथ तो काउंट करेंगे नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम एक लेंथ नाम का वेरिएबल बनाते हैं और इसमें हम लेंथ फंक्शन को यूज करते हैं और हम लेंथ फंक्शन में डालते हैं वेर। तो इससे क्या होगा, लेंथ फंक्शन हमें पूरा का पूरा स्ट्रिंग का लेंथ प्रोवाइड करता है और वो हम लेंथ नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लिए। ओके, अब हम चाहते हैं तो काम कर सकते हैं। अब हम चाहें तो वेर नाम के वेरिएबल में center method को कॉल कर सकते हैं और center method में हम पहले लेंथ बताना होता है, तो हम लेंथ के जगह में यहाँ डालेंगे लेंथ प्लस फोर। अगर आपको लेफ्ट में दो स्टार चाहिए और राइट में दो स्टार चाहिए तो यहाँ पे फोर डाला हूँ, क्योंकि सबसे पहले इसका लेंथ होगा और लेंथ के बाद जितना हमें स्टार लगाना है हमें वो बताना होता है, और उसके बाद हमें स्टार लगाना है तो हम कॉमा लगा के डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे स्टार। और अब मैं सेव करके रन करूं, हमने यहाँ पे प्रिंट नहीं करवाया था तो मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूँ सबसे पहले। और अब मैं सेव करके रन करूँ तो ये देखिए लेफ्ट में दो स्टार आ चुकी है और राइट में भी दो स्टार आ चुकी है। तो आई होप आपको समझ में आ चुका होगा कि हम center method को कैसे यूज करते हैं। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.